हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टो टेक्स साथी, आज की इस इंकम टेक्स डोस के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि अगर आप एक सीजने सिटिजन है या सूपर सीजने सिटिजन है तो आपके लिए कौन-कौन से टेक्स सेविंग के आप्शिन्स आपके पास वाले जो तीन मैने हैं, उन में आप कौन से ऐसे टेक्स प्लाइनिंग कर सकते हैं जिससे आपका टेक्स जो है आप सेव कर सकते हैं आज की वीडियो में हम विट एक्सल शीट competition के माधियम से जानेंगे कि आपकी income tax की calculation कैसे होगी साथ में आप maximum tax save कैसे कर सकते हैं तो अगर आप भी जानना चाते हैं इन सारी important बातों को तो आप इस वीडियो को जरूर देखिए and तक देखिए साथ में maximum लोगों के साथ इस वीडियो को शेर कीजिए ताकि उनको भी इस benefit मिल सके और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल टेक्स साथी को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर देजे ताकि ऐसे ही लेटेस वीडियो अपडेट आप सभी को मिल सके तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारे आज आज बोकिंग के तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इंजल बोकिंग के थूँ अपना फ्री में डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हैं और ग्रेफर करके भी अर्निंग यहां पर कर सकते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारे आज वीडियो को तो यहां पर मैंने कुछ-कुछ कंपोनेट इंकम के कंसीडर कीए हैं सीनियर सिटेजन के लिए जिसमें की आप देख पा रहे हैं यहां पर मैंने सैलरी और पेंशन की इंकम ko आच लाग रुपए कंसीडर किया है हाउस प्रॉपटी रेंट को पाच लाग रुपए और यहा यहां पर आप इंकम देख पा रहे हैं, टोटल इंकम जो है अगर मैं यहां पर देखूं, पूरे साल में यहां पर senior citizen की 15,50,000 रुपए है, तो अब इस पे 15,50,000 रुपए कैसे आप अपना tax save कर सकते हैं, zero tax आप अपने यहां पर कैसे पे कर सकते हैं, तो चलिए देखते हैं, आईए इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं, तो सबसे पहले यहां पर मैंने competition बनाई हैं, जिसके अंदर name, आपका date of birth, previous year ended, assessment year, status और आपका pen number है, उसके बाद competition of income, जिसके अंदर सबसे पहले अपना head आता है income from salary, तो यहां पर अपने gross salary risk किया है, जो की है 8,00,000 रुपए, तो 8,00,000 रुपए में मैं यहां पर किसी भी तरह की HR, professional tax या कोई other deduction यहां पर नहीं ले रही हूँ, other deduction जैसे HR की calculation कैसे होना है, वीडियो का link जो है description में है, आप वहां से जाके उस वीडियो को देख सकते हैं, professional tax जो होता है, वो आप यहां पर working है, तो आपका professional tax deduct होता है, त अगर मैं बात करूँ, तो कोई भी तरह की other deduction, जैसे कि आपके LTA की deduction हो सकती है, अगर आपने कोई भी तरह का कोई भी allowances मिलता है, जैसे कि आपका children care allowance मिलता है, आपको health care कोई भी allowance मिलता है, तो उसकी deduction आप यहां पर ले सकते हैं, labor welfare fund के अंदर अगर आपने डाला है, तो उ आपके 50,000 रुपए, तो यहां पर मैंने उसका total भी दे दिया है, जिसमें कि आपका जो यह standard deduction है, salary और pension दोनों ही cases में आप इसे avail कर सकते हैं, तो 50,000 रुपए तो net income जो यहां पर salary की income है, वो आपकी 7,500,000 रुपए रहती है, अब हमने house property की rent की बात करें, तो rental income जो है, वो है आपकी 1,500,000 रुपए जो की आपकी standard deduction मिलती है, जिसका detail में हमने वीडियो के अंदर discussion किया है, अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है, तो जरूर देख लीजिए house property पे हमारी पूरी series इस चैनल पे available है, आप उसको जरूर देख लीजिए और different different जो points है, उनको भी आप ध्यान में रख सकते हैं, वीडियो का link जो है description में दिया हुआ है, उसकी बाद interest on home loan, यहाँ पे अगर आपने rental income आ रही है, साथ में आपने वो interest जो है, आप home loan आपने home loan ले रखा है, उस पे interest का payment करते हैं, तो उसकी maximum deduction आपको 2,00,000 रुपए मिलती है, तो 2,00,000 रुप जो आपका net, जो income रहती है, house property की वो आपकी 1,5,00,000 रुपए बच जाती है, उसके बाद यहाँ पे हमने other sources के अंदर saving का interest 15,000 रुपए, 35,000 रुपए, और अगर आपका कोई भी income tax refund है, उस पे interest earn करते हैं, तो उसकी interest आप यहाँ पे डाल सकते हैं, other income आपका 2,00,000 जो standard deduction है, उसके बाद, अगर मैं आपकी देखूँ, तो वो आपकी रहती है, 15,000,000 रुपए में से आपके 4,000,000 रुपए में से आपके 4,000,000 रुपए हो जाते हैं, और बचती है आपकी 11,000,000 रुपए तक की income, उसके बाद हम यहाँ पे बात करते हैं, ATC, जो tax saving option है, सबस citizen होते हुए भी आपकी salary, income आती है, pension भी आती है, तो आप यहाँ पे PF और PPF में contribution कर सकते हैं, तो PF में जो आपका EPF करता है, वो आप यहाँ पे छूट ले सकते हैं, और PPF में जो contribution करते हैं, तो वो आप यहाँ पे छूट ले सकते हैं, जिसमें housing loan का interest का छूट हमने उपर ड trust के अंदर, अब housing loan principal की भी छूट ले सकते हैं, tax saving FDR के अंदर डाल सकते हैं, ELSS के अंदर डाल सकते हैं, life insurance, alice से अगर आपने ले रखी है, तो उसमें आप यहाँ पे डाल के total यहाँ पे deduction जो ले सकते हैं, वो आप 1.500.000 रुपए ATC के अंदर ले सकते हैं, फिर बात करते ह है, MediClaim की, MediClaim को लेके मेरे पास बहुत सारे comments receive होते हैं, जिनका separate video के अंदर section ATD को detail में हमने डिस्स किया है, जहाँ पे medical insurance और medical health check-up, दोनों को हमने यहाँ पे डिस्स किया है, जो की है आपका 50.000 रुपए तक का, अगर आपको यहाँ पे maximum reduction आपने MediClaim ले रखा है, maximum deduction आप यहाँ पे 50.000 रुपए ले सकते हैं, या आपको कोई भी treatment करवाते हैं, आपको specified disease का, तो उसके भी छूट आप यहाँ पे ले सकते हैं, एक लाख रुपए, उसके बाद अगर हम बात करें, ATEEA जो की एक नया section है, इस section के अंदर आपको home loan के interest की additional shoot मिलती है, जो की है 1.500 रुपए, जिसका यहाँ पे budget 2021 से जो time limit थी, वो government ने यहाँ पे 31 March 21 से भढ़ा के 31 March 22 यहाँ पे कर दिया है, उसके बाद हम बात करते हैं, ATEEB जो की है electronic vehicle के लिए, electronic vehicle जैसे की हम देख पा रहे हैं, आज की generation के अंदर, electronic vehicle का प्रशलन जो है, वो दिनों दिन भड़ा जा रहा है, तो electronic vehicle अगर आप purchase करते हैं, तो उसके loan पे जो आपके interest की छूट है, वो आपको 1.500 रुपए तक की यहाँ पे मिल सकती है, फिर आप अगर कुसी भी चैर का donation देते हैं, किसी trust को donation देते हैं, जो की ATG के अंदर registered है, तो उसकी भी आप donation की दर नहीं किया है, अगर आप यहाँ पे donation देना चाहते हैं, तो जितना भी donation देते हैं, अगर वो prime minister funds है, तो वो आपका यहाँ पे 100% चूट है, और कुछ-कुछ funds में आपके 50% और 25% चूट है, तो इस 50% और 25% को आप यहाँ पे ले सकते हैं, तो जो आप donation देते हैं, उसकी eligibility के according आप यहाँ पे छूट ले सकते हैं, उसके बाद आता है हमारा ATTTB, ATTTB में आप saving FDR की interest की छूट ले सकते हैं, जो कि आपका total है 50,000 रुपए, तो इस तरह से हम यहाँ पे दिखते हैं, कि आप senior citizen total tax saving जो यहाँ पे कर सकते हैं, वो है 9,000 रुपए, तो इस तरह से अगर में reduction को less करो, तो आपकी यहाँ पे जो net income रहती है, total income, taxable income जो की है आपकी 5,000 रुपए, अब इस पे tax payable calculate करते हैं, तो tax payable आता है आपका 10,000 रुपए का, जिसमें आपको 87A का rebate मिल जाता है, 10,000 रुपए का, तो इस तरह से आप अपनी जो है reduction जो है, आपको किसी भी तर tax payable नहीं करना परता, यहाँ पी जो है, मैंने यहाँ पे slab भी बता रखा है, senior citizen के लिए 3,000,000 रुपए का slab है, जिसमें आपका nil tax है, आपका 3,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 आपने टेक्स को Plan करसकते हैं टेक्स प्लानिंग करसकते हैं और अच्छे तरीकी से अपना टेक्स को Save कर सकते हैं तो आज की वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं वीडियो को related कोई भी Qwerry, Comment है तो आप हमें Mail कर सकते हैं, हमें लेटिस वीडियो अपडेट की साथ तब तक के लिए keep watching stay updated जय हिन जय भारत